हैलो दोस्तों, आपका अपना चैनल Abhistudy95 में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं लेकर आया हूं कि कर्क रेखा भारत के किन किन राज्यों से होकर जाती है। दोस्तों देखिए, कर्क रेखा की स्थिति पहले हम ग्लोब के माध्यम से समझेंगे, फिर मैं उसको मैप में दिखाऊंगा कि कर्क रेखा भारत के किन किन राज्यों से होकर जाती है। फिर इसके लिए मैं एक फनी ट्रिक बनाया हूं दोस्तों, आप प्लीज़ वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो दोस्तों ध्यान दीजिए, कर्क रेखा की स्थिति ग्लोब पर कहाँ पर है। दोस्तों ये ग्लोब है और ग्लोब मान लीजिए एक पृथ्वी पर खींची गई पूर्व से पश्चिम के तरफ एक समांतर रेखाएं हैं जिसे अक्षांश बोलते हैं दोस्तों। और यह अक्षांश रेखाएं काल्पनिक रेखाएं होती हैं। तो दोस्तों ध्यान दीजिए, जीरो अंश की अक्षांश रेखाएं को भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा कहते हैं दोस्तों। और जीरो अक्षांश से साढ़े तेईस डिग्री उत्तर जो रेखा होती है उसे कर्क रेखा। इसी कर्क रेखा के बारे में समझना है कि ये कर्क रेखा भारत के किन किन राज्यों से होकर गुजरती है। दोस्तों ध्यान दीजिए, जीरो अंश अक्षांश रेखा से साढ़े छाछठ डिग्री उत्तर आर्कटिक रेखा होती है दोस्तों, ध्यान दीजिए। और नीचे साइड में देखिए, जीरो से साढ़े तेईस डिग्री साउथ में मकर रेखा की स्थिति है और जीरो से साढ़े छाछठ डिग्री साउथ में आंट आर्कटिक रेखा की स्थिति है दोस्तों। ध्यान दीजिए, मैप के माध्यम से देखेंगे कि कर्क रेखा भारत के किन किन राज्यों से गुजर रही है। तो दोस्तों देखिए, ये कर्क रेखा की स्थिति है। जीरो डिग्री अक्षांश से साढ़े तेईस डिग्री उत्तर के तरफ जो रेखाएं थी उन्हें कर्क रेखा बोलते थे। तो यह कर्क रेखा की स्थिति है। ये मैप में देखिए, इस मैप में पहला जो स्टेट कर्क रेखा पे गुजरात, दूसरा राजस्थान, तीसरा मध्य प्रदेश, चौथा छत्तीसगढ़, पांचवा झारखंड, छठा पश्चिम बंगाल, सातवां त्रिपुरा, और आठवां है दोस्तों मिजोरम। तो दोस्तों मैप में कर्क रेखा की स्थिति है, यह भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। तो दोस्तों आइए हम इसके लिए एक फ़नी ट्रिक बनाए हैं जो आप उसे कभी नहीं भूलेंगे। तो दोस्तों इसको ट्रिक के माध्यम से देखेंगे जो आप ट्रिक से नहीं भूल सकते हैं। तो दोस्तों कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है, हम इसको मैप के माध्यम से देख चुके हैं। दोस्तों ठीक है, आप ट्रिक को ध्यान से पढ़िए और एक से दो बार पढ़ेंगे तो आप ट्रिक नहीं भूलेंगे और सभी राज्य आपको याद हो जाएंगे दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, मित्रों बगल के राजगुरु का एमपी में छत्तीस का झगड़ा है। दोस्तों ये ठीक है, मित्रों बगल के राजगुरु का एमपी में छत्तीस का झगड़ा है। दोस्तों इस ट्रिक में हम एक एक वर्ड से आपको सभी राज्य को रिलेट कराएंगे। ध्यान दीजिए दोस्तों, मित्रों में मी से दोस्तों मिजोरम, अत्रों से दोस्तों त्रिपुरा और बगल से देखिए दोस्तों पश्चिम बंगाल और के दोस्तों साइलेंट हैं, ध्यान दीजिए के साइलेंट है। और दोस्तों ध्यान दीजिए राज से राजस्थान और गुरु से दोस्तों गुजरात और का साइलेंट है। एमपी से दोस्तों मध्य प्रदेश में साइलेंट है। छत्तीस का झगड़ा है दोस्तों, ध्यान दीजिए छत्तीस से हमारा छत्तीसगढ़ स्टेट हो जाएगा दोस्तों, का इसमें साइलेंट है। और झगड़ा से दोस्तों झारखंड। तो यह दोस्तों ट्रिक के माध्यम से आप कभी नहीं भूल सकते कि कर्क रेखा भारत के किन किन राज्यों से होकर गुजरती है। ट्रिक को आपको एक से दो बार पढ़ना है, याद रहेगा, नहीं भूलेंगे। तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसी लगी? दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे प्लीज़ नए हैं, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और बेल आइकन दबाना न भूलें, ताकि मेरी हर एक अपडेटेड ट्रिकी और फ़नी वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो दोस्तों मैं इसी तरह की फ़नी और ट्रिकी वीडियो लेकर आता रहूँगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।